नमस्कार हल्चर में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चर पर नकोदर के अधीनाते गाउं लद्दे वाली में कार सवार हमलावरों ने एक नौचवान पर तेज़ार हत्यारों से गिया हमला हुई मौद अमरिस्सर के माल रोड पर एक निर्मान की शट्रिंग गिरी एक मजदूर गंबीर घायल चार को आई ममुली चोटे तरन-तरन के अधीनाते पत्ती में कार सवार नौचवान पर कुछ लोगों ने चलाई गोलियां गोली रंगने से नौचवान हुआ घायल अरब भल चल विस्तार से नकोदर के सदर थाना के अधीनाते गाउं लद्दे वाली में एक बड़ा मामला सामने आया है जहां देर रात कार सवार लगबग पांच वियक्तियों ने तेज़दार हत्यारों से हमला कर एक नौचवान का कतल कर दिया मृतक की पहचान कुलजिंदर सिंग और फकिंदा निवासी लद्दे वाली थाना सदर नकोदर के तौर पर हुई है पुलिस से मिली जानकारी के मताबिक कुलजिंदर सिंग गतरात्री अपने खेतों में काम कर रहा था कि इस दोराने कार में सवार होकर पांच वियक्ति आये और कुलजिंदर सिंग पर तेज़दार हत्यारों से हमला कर दिया जिस कारण वे गंभी रूप से घायल हो गया जिसे तुरंत जालंदर के एक अस्पताल में भरती करवाया गया जहां उसकी मौत हो गई वे घटना की सूचना मिलते ही थाना सदर के प्रभारी गुरिंदर जीत सिंग पुलिस पार्टी सहीत मौके पर पहुंच गया और शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटमें तो बिजवा दिया है सूतरों से मिली जानकरी के मताबिक पुलिस नी वारदात में इस्तेमाल की गई कार और दो अरूपियों को ग्रिफतार कर लिया है फिलहाल पुलिस बाकी अरूपियों की तराश में च्छापे मारी कर रही है नकोदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट पितल लगए है उन्दाग्टना है उन्हों कहता है वेदे सर्च जादी साथ लग दिया मैंनों नहीं पता हूँ कौन सी कित्थों आई सी किद्धां सी परमोपके ते जाके मैं आपने कारवड़े महापे जाती है कि को इमदें अचैनले कोलता है कि व कॉई आपसे कोई जिनीली कारकिया तो सी ना जो ώνाकु जादी करेजों है मेरे सास सौरा है ते जेट जचानिया, उनना दे दो बच्चेया, मैं ते मेरा पत्री, ते मेरा एक बेटा. शुज़ परशाशन तो हम पुषित नहीं है? मेरे नहीं साफ जाईद, वशुटने नहीं जाईदे, जिनाने उनने मेरे कारमला बारतों जुटने नहीं जाईदे. कों तक पुछिस ने बंदे बानि फ्राई गिहाती? किन्ये से तोल नहीं ने पता है? मेरे मिन्नु नहीं पता, 8-9, 2 गड़ी आँ से, और 2 गड़ी आं से, रात नहीं करा, गयाण हुठना दा भी किन्ये बंदो, 2 गड़ी आई, 2 गड़ी आई से. अच्छा जी जो तो तुसी मौकटे कौन से आथे उदो उचले गया सी? उचले गया सी, आकर गड़ी खड़ी सी होती अच्छा जी एक गड़ी पहुती नहीं कमर का लेगा है? यही जेराद कोई पौण एकवे करीब लड़ाई हूई है जी जैडा तो बिचे कुल जंदर सिंग पतर भी सिंग वासी लदेवाड़ी नहीं है, जीदी सटा काफी लगी है, शुरू हॉफितल अलाईदान देड़ान नहीं रहाओ को 23-30 करीब जाकर ड़ए हूगी सी इदे विच्छ फिर इसी मौकेते जाके सारा जो देखिया जी इना वा इदे विच्छ इडे सटा मारन वाले यह जी ओंदे लगवाक शेहिद करीब आदमी दस रहने विच्छ चार बंदे इसी इंटिफाइग कर लेने दो दी रेस्ट भी कर लिए जी रेस्ट की तेने जी वह है गुर्दीव सिंग पुतर लेड़ बुद सिंग वासी मेहम गूद पर दूसरा है गा जी विक्की पुतर बंसराल वासी महला गुर्णानक पुरा न पोदर जी दो बंदर जी साधे के स्टेडी चे इनन वसी रेस्ट जी पाती है ते जड़े मरनवाले कल जंदर सेंग है करन दीप ओर आ ओओ देना देता जैट एट र्रादे तैत कि ऐडर जा ढंड जी चन्रीया जी अजर अंट रम इंवरेस्टिकेशन हे स्टे जिए कारन के देटेल देफिछ जी देने पुषकेश करने है तो जी मैं और मुद्रिमा जी महमूब परदा बहुत थाओं तास्य पहला आप सुच एक्टि यह ना ने कि घरदीव संग ने कोई दास परांद ने पहला है कि यह रख यह सी जड़ा के वो काल लगें दे आप यह जड़ा ओ जड़ा करदा ब्रदर रहा जिड़ा जी बिल्वेंदर रहा ओ ते ले गया वो दे तो इना आप सुच फोन ते तकरार हुई है जी उस्तवाद यह थे अरला है कि नाल अपने नाल साथी कठे करके गरदीव संग ने दो गड़ियां दे विचे रहा उत्से जाके ने रात पोने को इदे करीम जड़ा उत्से हमला कीता यह विच्छो दे सटां काफी ज़्यादा लगन करके लिड़ा उस्तवाद खामड़े दे विचेड़ा इनोसेंट हार्ट दे विचेड़ा ने एडमेट कराया थी उतसे उदी अलाइदे दरान डेथ वही है असी अरली मॉर्निंग टीमा बना के रेड़ करके जी सीनिर अपसान लोगत है सानु जड़ा उनने गाइड कीता है जी मताब कसी बंदे दो अमरे सर के माल रोड इलाके में एक मॉल तयार किया जा रहा है जिसके चलते उसकी शट्रिंग करने के बाद उस पर लगबग पांच मजदूरों के और से सरिया चड़ाने का काम किया चारा था कि अचानक शट्रिंग वाले लोहे की प्लेटे नीचे गिर गई जिसकारन उसके उपर खड़े मजदूर भी नीचे लटक गए मिली जानकारी के मताबिक एक व्यक्ति की टांग के उपर ग नहीं था और रहागिरों की मदद से उन्हें नीचे उतारा गिया अम्रिस्तर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट मेरा नाम रोईता मै अपा साम बनेटो नंग ने आप ते बंदे शे साता गे ऑपर बंदे थे ही काता दतया अपर बंदे थे ही काटद тех या ने खी ते याल लेताकर मने को लटन वास देना को कयी इंते जाम नीग रही अद्डा गेंटा गया ती आ एंबुलांस अदो एवसरा में पोनिस का ऊमाना टूत सारा लागा उचा कहाल वारला लाहादीile आत्कोड़ी ऒचा पांड़ी जानौने उन रारला न फीतन अपने 100,000,000 नग चेए वाधा है । जब जड़ार्य को सम्मेद क्से दुटा को को भूलते पैंको पहार ये अगे क मा कि न पे एक आitas शेंद दूल्पी सुर्षा में हाजां भार्य में विलूड़ार्य कि दुटसा अ विल्हा में पो पुल्ता है बाकि को भूलत ज़द है आप साथ संधाथ कोई नीप पोड़ी उपर जड़न साथ नी कोई नीजा लारंच वोला ही डालिमां डालिमा नाड़ी या इसे पसे बंड़ी आव पर चती आड़ साहां नजर उते हो अपर यह एक अव्य है कि अवही तरन तरन के अधीनाते पटी में सरे आम कार सवार नौजवान को जान से मारने की नियत से गोलियां मार कर हमला वरों द्वारा फरार हो जाने का मामला सामने आया है जिसके बाद घायल नौजवान को पटी के सिवल अस्पताल में भरती करवाया गया है इस सबंद में जानकरी देते हुए घायल से वापिस घर को जा रहा था कि स्कूटी और एक मोटर साइकल सवार लगबग 9 नौजवानों ने उस पर हमला कर दिया इस दुरान हमलावरों ने पहले उसकी गाड़ी पर गोलियां चलाई और उसके सिर में कड़ा मार कर उसे घायल कर दिया और एक गोली उसकी जांग में मार जिसके बाद हमलावर फरार हो गए जिसके बाद इलाके में धहशत का महौल बन गया तो वहीं पीडित के पारिवारिक सदस्यों ने पुलिस से इनसाफ की गुहार लगाई है भीकी विंड से हल्चियोल के लिए बोपिंदर सिंग की रिपोर्ट झाले श्रक्टे जानाय पार वहन दे शाथे के लिए गडिटी ओन अगर जा बोड़ दें इंट कुनाबर ना दें इस दो कि नोगां जाथे बुके धे खंकिया ने इंट लोगाई कि मांग कार दे जो किसा है कि किलो मीटर दे हैं रोज शरकते रहना थे फिर बहु जारी मालिया जाना थे हर बंदा एड़ा वेच बांजी कि फिर एक गल्च मीरी आदा लाई निसा मां लगी सिंग्या जी मेरे ताया जी रवेड़ा अबने आप ऑफेस जी में अपता लगा कि अपुदिर नगा जी जी एजो अबने अगया मैं ब्ल्साइए होना कि यह मोड़ी डंभी आफिस ने जी तायसेग लगी बारे आपक्टी में अपनी एक्णीरी ग्ण्डा पर्लम अबशााब गी यह बाल्च्वारि बढ़िए परस पंचाब में मिशन विजल के तहत पुलिस दोरा विशेश चेकिंग अभ्यान चलाया चारा है जिसके तहत जालंदर के पुलिस कमिशनर कुलदीप चाहल द्वारा अपनी टीम के साथ जालंदर रेल वेस्टेशन की चेकिंग की गी इस दोरान एक व्यक्ति के पास से 5 लाक रुपे कैश मिले हैं जिसके बाद व्यक्ति को पूछताच के लिए पुलिस थाने ले गई और इसके साथ ही इंकम टेक्स को भी सूचित कर दिया गया वे भी थाने में आकर वेरिफाई करेगी फिलहाल प्रात्मिक पूछताच में उस जिसके तहत शहर में काफी नाके लगाई गए हैं और कई जगहों पर पुलिस द्वारा चेकिंग की जा रही है अगर कोई व्यक्ति संदिग्द पाया चाता है तो उसे वेरिफाई करने के बाद उस पर बंती कारवाई की जा रही है जालंदर से पंकट शर्मा की अगरे जालंदर से वेजर प्रेशन दे विच्छ जड़ी कर रहा है जो जड़ी कर रहा है जो पंच लाक दे करीब है और जो सब्सक्राइब प्लीस टेशन दे वेच्छ पेज जया है उदे जड़ी प्रॉपर वेरिफाई यसी इंकम टेक्स रपार्रमेंट अले नाल लेकर कर रहे हैं कि कैश कि तो लेकर चले हैं कि अधे मोडली पुश्ट गेज दे विचे उने दस्या कि मैं वपारी है गा ते अपने कोई समान करीद दन जारे से अले वेरिफाई करांगे इंकम टेक्स डिपार्रमेंट नों सूचत करके और ना तो जड़ी हैं कि और नाल लेकर और तो वेरिफाई करावांगे कि के पैसा के तो लेकिया जारे है जलंदर में आसी तकरीबंद तिन सु मलाज़ी टोटल ट्वेंटी नाका है गे और सर्च दुरान याज जड़ा है का नाके ते एक चोरी देके इसका पीओ भी फड़ा गया एंड बाकी चेकिंग हजे चल रही है कि जिन्ने भी जलंदर जिन्ने भी सेंस्टिव जड़ी थावा है गिया उना ते ऐसी सारी सर्चिंग वे नाका वगएरा उथे जासी लाई है गी ऐस समाजिक तत्व हैंगे उना दी ये जड़े सरार्ती अंसर हैंगे उना थे ठल पान वास्ते एजड़े ओपरेशन है टाइम टू टाइम चल दे रहने ते चल दे रहने हैंगे वही मैसेज के जड़ी कनून ते अमन दी जड़ी स्थिए और पीश्फुल है गिया एंड लोग जगों पर चेकिंग की गई चेकिंग के दौरान पुलिस द्वारा करीब छे लोगों को हिरासत में लिया गया जिन में से दो लोगों से 66 बोतल नजाइज शराब बरामत हुई इस मौके पर पत्रकारों के साथ बाच्चित करते हुए बरनाला के एस पी मेजर सिंग ने बता कि इस दोरान पुलिस द्वारा शक के अधार पर छे लोगों को हिरासत में लिया गया है और इन में से दो लोगों से 66 बोतल नाजाइज शराब बरामत हुई है उनके खिलाफ अलाग अलाग धाराओं के अंतरगत मामला दर्च किया गया है वहीं उन्होंने बताया कि बाकी चार लोगों से भी पूछताच की जा रही है आगे उन्होंने जान करी दी कि पुलिस द्वारा इसके बाद नाकाबंदिकर दो पईया और चार पईया वहन चालकों की बारिकी से तलाशी ली जाएगी बरनाला से हल्चल के लिए विनोध शर्मा की रिपोर्ट करने फॉकर अच्काइब श्रमा अजिव नहीं आगे रिपनी आधाद मास्वानिट खिलास और पर आधाल यूगों से क्ष्टिप्रण नाका फिली कमिसे जे बांच नाका इन्वेस्टेशन वार्टिप्स, जे कोटल, प्रामा जा उत्में जाने दुक्त नामाधिकर जार् करके विद्द दोडे ऑनला दुन तद थों टो यात्वाव करने दो को दो 20 को दो दोड़ा होगा तो युक्त चबह बद्द मोग और आज बगर ने तुम में तुम करने प्लाब करने मिलने में तुम्हादाओं जन्तों बड़े ही अपने पोई जो लोग है कि बभी अमन जो जत्रा चुनु भूई एगी अरो प्रीकुरी अमन मानना लाशी पूरी करांगे सब्सक्राइब डर्म दी लोग नी किसे आम लोग काम अपना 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 कर रहे ने उस तरहे चलिए हुआ है। जन्रल हाउस की मिटिंग बुलाने के लिए दुर्ग्याना कमिटी के पूर्व परधान एडवोकेट रमेश शर्मा ने अपने साथियों सहित दुर्ग्याना कमिटी की परधान प्रोफेसर लक्षमी कांता चावला को मांग पत्र सौंपा। मांग पत्र सौंपने के बाद रमेश शर्मा ने कहा कि वे पहले भी मिटिंग बुलाने के लिए कई पत्र लिख चुके हैं लेकिन उन पत्रों का जवाब नहीं दिया गया। इसी कारण उन्हें खुद अपने साथियों सहित आकर पत्र देना पड़ा। उन्हें कहा कि दुर्ग्याना कमिटी ने जनरल हाउस में कई ऐसे लोगों को डाल दिया है जो सदस्य भी नहीं थे। जबकि दुर्ग्याना कमिटी का सविधान ये कहता है कि पूर्व परधान को सरक्षक बनाया जाता है। इसमें 51 सदस्य चुने जाते हैं जबकि इस उन्होंने कहा कि अगर जल्द ही जर्नल हाउस की मिटिंग ना बुलाई गई तो अदालत का दर्वजा खट खटाया जाएगा इस मौके पर इंजिनियर रमेश शर्मा डॉक्टर राजकुमार राजीव जोशी अशोक अरोड़ा विपन चोपड़ा नंदलाल जुगल किशोर म महाजन यश्पाल शोरी रामकुपाल मलोत्रा भी मौजूद रहे अम्रिश सर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट में दुर्ग्याना मंदर दे हो दे दारां ते मेंबर आँ जनरल बोडी दे मेंबर आँ सारे असी अगे एक रिजिस्टर लेटर प्रदान दे ना दे लक्ष्मी कांता चावला जी दे ना दे पे जैसी के जनरल बोडी दी मीटिंग बलाओ जीनू साथ-ाठ साल हो गया तो ही प्रदान जी ना जहीं रिक्वेस्ट कर रहा है कि जनरल बोडी दी मीटिंग बलाओ तांकि उदे डिसाइड वे भी जरी अग्जेक्टिव बनी है वो एलिकल है और जनरल हाउस जड़े वो दबारा तो अग्जेक्टिव बड़ी बनावे यह रिक्वेस्ट करना एची और एदे प्रती अहीं चुठी लेखके सारेंदे साइन करके पैंजीनू देखे आएं अरुपीन अनू गुला कुछ नी हाँ असी रिक्वेस्ट दबारा की तिया भी आस कर दें अग्गे भी तौन चुठीया भाईयां ही तो यह देते अमल करोगे अनु मीरे करंगे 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 ते बहुत अच्छी कहला है नहीं ता सानु अदालत ची जाना पहेगा सविदांदी सारा सारो लगना यहीं परदाष्ट नहीं करने और जड़ी कुरॉप्शन हो रही है उनु मी कोई लोगका नौला नहीं है डबल डबल बेला रहा है ने बड़ा कुछ हो रहा है थे अहीं बड़ी मेंट ते तिशद्द दे नाल मंदर नू सिंदे रात लेंदा जालंदर के संगत सिंग नगर में गतरात्री एक व्यक्ति की ग्रिफतारी को लेकर जम कर हंगामा हुआ मिली जानकारी के मताबिक व्यक्ति को सीय ये स्टाफ द्वारा ग्रिफतार किया गया और उसके पास से 20 ग्राम हैरोईन भी बरामत की गई लेकिन महला निवासियों का कहना है कि महला में रहने वाली सीमा नामक एक महिला सब को नशा बेचती है पर पुलिस उ एक व्यक्ति पर सीय ये स्टाफ ने मुकदमा दर्च कर ग्रिफतार किया है और उसकी ग्रिफतारी को लेकर महला निवासी हंगामा कर रहे हैं लेकिन पुलिस को उक्त व्यक्ति के पास से 20 ग्राम हैरोईन भी बरामत हुई है जिस महिला पर महला निवासी आरोप लगा रहे और उससे पूछताच के बाद अगर उस महिला का नाम सामने आता है तो उससे भी रिमांट पर लेंगे जारंदर से पंकर्ट शर्मा की रिपोर्ट मैंडम एक पता लगा कि पूनम ने एक आप पूल्स वालें उन तसी अर्पय देता कि जड़ा बंदर लेकर के वे साठा मुंटा इस्थी आप पांच वे ताड़े मुंटे लागे मैं तूसाटे करें कि उनी दस्थानाई हागी तारी दस्थानाई कि चाड़ें ज़्दि मैंकर नाजी पुट्टें आ अर्पया देहें कि आई है यह देहिए अधि मुंटे रूगे पुश्का पूगे रोही ते करन की आंदा शी बार बार फिर एब लांदी कि पूर करके कि मेरी ज़ी दो आई लैंद जानी हां मेरी तुट्साटे को पर्वे एस्थी आज़ी ते नहीं रहें रहें दा आजी कि अज़ की गल होई आज गल है यह दी तो नबर शायवावे देटर बोटरा ने फेंद जानी है अज़ाज अज़े कार एक रेडवाजी जी जी शाने रेडवाणी कि उत्से मुंटा की नाज़ें दी नाज़ें जाना टाका रोही तो आज़ें गवंतारगा भी आज़ें चलिए कैने हैं रिनर्म की इसलेगा चाली कि अरणी की भी टेवार जाता दो जो तब रिखने कि लांगे को यह मार्जी इसलाम झाणी आसले पोस्टा उरगा उनकी तो और किष्टू नेकी मार्ट मौना थे तो पोल्स क्यों नहीं कालवई कर दिसा तुसी मुलाजमा दे अरूप ला रहे हो तो अड़े को परूफ है अज पुलिस ने रेड किती है तो किडे किने बंदे फड़ेगे कि मैडम दे अरूप ला रहे कि के रा नशा वेई दिया तो मैडम दे करो बंदा फड़े आगे ते मैडम क्यों नहीं रख गे इस तुन लेके तुसी अपना सीनिया दिकारिया नो कोई मंग बत्तर या कोई ख्या दोंगे सब्सक्राइब करें में अधिक तुन करें अधिक तुन कोई श्याद दोंगे नहीं तो कि नामत बटा ना की रोड़ागी विशिया जी अधि कि अधिकारिया थे वाड़ाइब की शर्याद दिकासिया थे तुन करें यह थे शर्याद में लड़के रख रहां जी तुन सर मलेवाला रूप है जिस लेडिस को यह लेके गया उन्हों पुलिस क्यों रॉंड अपनी कर दी पुलिस नो इनफ्रमेशन वह बंदे दी और जिता होनों दी पोश्केश ते नूं नामजाद करेंगे दूसी आज संका संगर नगर वाले ने मला निवासी क्यों रोडा पाया हो थे इस रोडा इससे गल्दा भी हो यह गल्त पड़ी मुटे को पार हो सही है पड़ी पाजी काम भी हो कार दिया सब्सक्राइब मला निवासी सारे कह रहे हैं कि लेडिस कम कर दी है होश्यारपुर के मुकेरिया के अधीनाते गाउं आलो भटी के रहने वाले एक 27 वर्षिये नौचवान प्रवीन कुमार का गत दिवस अमेरिका के कैलिफोर्निया शहर की विक्टर वैली में एक स्टोर में गोली मार कर कतल कर दिया गया है इस समंद में जानकरी देती हुए मृतक के चाचा सूरम सिंग ने बताया कि उसके दो बतीजे हैं और दुनों अमेरिका में एक ही जगए पर काम करते हैं उन्होंने बताया कि स्टोर पर एक पंध्रह से सोला वर्षिये मेक्सिको मूल का नौजवान आता है जो पैसों और सामान की मांग करता है जिसके बाद विरोध करने पर उसने प्रवीन को गोली मार दी जिस कारण उसकी मौत हो गई उन्होंने बताया कि प्रवीन के पिता की मौत भी अमेरिका में 2015 में हो चुकी है तो वहीं परिवार ने मुरे तक प्रवीन की दे को भारत लाने के लिए भारत सरकार से मांग की है ताकि वे अपने बच्चे का अंतिम संसकार भारतिय रिती रिवाजों के साथ कर सके होश्यारपुर से हल्चल के लिए अंकुष गोयल की रिपोर्ट आउप्षास में नाया है वी वी अंपर हम उड़ा सिक्डेंटे शायद में होश्यार की कि कमा गए उटे पड़ा आप ट्रश वांदी है इस टोर आंती सेफ पैसे हुंदे है एक बंद आज आ आ के लेजेंद है कदर्वाने कोंदों पैसे हुझे है जाद तर पजाबी लुकी है उस तोरह दे काम करते हैं उन्हें भी बड़े रामनर पैसे बींगे अग़े उपना मार के शूट करकर दिये तो तोरह दो फो पर्टक्षण दे हैं तो नहीं है। उस पर्टक्षण देती वागी कुछ सर्का कि अपने नौजवान जान देने हो अकसर स्टोरां ते काम करते ने उते कैश भी हुंदा आई जी बात नशे पते हैं बहुत जादा ने अपने इंडियानों भी जादा ने उना को हत्यार एजिली वैलेबल हुंदे हैं अपने मुड़े जितना दिलेनियां देने को लड़ना पहलेख करेंडेयां या दैसा शुरू करदेंडेया विससे एकके लिए और ऐसे को हर्की आजए जू हमाले जबें पहले ना फिर्म है पर पहलना बचार है और इस्वरी किसमा माणी सी किया जा सकता कि इसमों टार्गेट कीता है जहां टार्गेट करके ही इस नहीं इद्धा नहीं कोई काल नहीं बस वही लुटन को वाला ही मकसद से का होड़ कोई तार्गेट है सब देश के सबसे अगरणी और प्रतिष्टित राश्ट्रिय कृत बैंक स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने अपनी स्थापना का 68 साल का गौरम में सफर पूरा कर लिया है बैंक की इन उपलब्दियों के सफर को ग्रहकों को समरपित करते हुए बैंक की जी टीपी नगर स्थित समरिद्धी शाखा ने स्टेट बैंक डे पर पेंशनर्स मीट का योचन किया इस अंदर्म में बैंक की शाखा में एक भव्य समरो आयोचित हुआ ये समरो शाखा प्रभारी पवन बसी की देखरिक में हुआ समरो में अलग-अलग विभागों से सेवा निर्वित हुए पेंशनर्स को अमंत्रित किया गया इस मौके पर बैंक की विवसाइक शाखा की शेत्रिय प्रबंदिका अनूपमश शर्माने खास तोर पर शामिल होकर पैंशनर्स को बैंक की स्थापना से लेकर अब तक के दशकों के लंबे सफर से अवगत कराया इस बीच उनों ने बैंक की और से ग्रहकों के ओ दीचार ही सेवाओं के बा साथ ही साथ सभीने ग्रहकों के प्रती अपनी प्रती बद्धता भी दोहराई इस मौके पर शाखा प्रभारी पवनबसी नरेश कुमार SBI वेल्थ से शेली गुपता जोतिंदर कौर जसबीर कशिश धरंपाल और ममता सहितान्य पदादिकारी उपस्तित रहे जालंदर से हल 58 बैंक दिवस मनाया गया और इसमें हमने बैंक के जो ग्रहक हैं उनका एक उनकी मीटिंग करी थी हमने और उसमें सभी ग्रहकों से हमने feedback लिया उनके suggestions लिये किस तरह से बैंक की सेवाओं को बहतर किया जा सकता है और सभी ग्रहकों से बहुत valuable हमें suggestions मिले feedback मिले State Bank अपना 68th Bank दिवस मना रहा है और हमेशा से Bank की यही कोशिश रहती है कि किस तरह से अपनी सेवाओं को चाहे वो Digital हो, चाहे टेकनोलोजी रिलेटिड हो चाहे वो Customer Service से रिलेटिड हो किस तरह से अपनी सेवाओं को बहतर किया जाए और इस यूप लक्ष में आज इस मीटिंग का आयोजन किया गया था ताकि ग्रहाकों से डारेक्ट माचीत करके उनसे हम लोग यह सेजेशन ले सकें, उनसे फीडबैक ले सकें और इस मीटिंग आज की बहुत सफल रही और खास करकि इसमें जो हमारी समरिद्धी शाका के शाका परबंदक हैं श्रीपावन कुमार बसी जी उनका अच्छा आयोजन रहा इस मीटिंग को और्गनाईज करवाने के लिए और बहुत ही एक सफल यह प्रायोजन रहा और अब अंत में हल्चल की कतिविदियों पर एक नजर फिर से नकोदर के अधीनाते गाउं लद्दे वाली में कार सवार हमलावरों ने एक नौचवान पर तेज़ार हत्यारों से गिया हमला हुई मौद अमिस्तर के माल रोड पर एक निर्मान की शट्रिंग गिरी एक मजदूर गंबीर घायल चार को आई ममुली चोटे तरन तरन के अधीनाते पट्टी में कार सवार नौचवान पर कुछ लोगों ने चलाई गोलियां गोली रंगने से नौचवान हुआ घायल इसके साथ ही अब तक की इगतिवी दिया स्माप्थ होती है और तासा चौनकारी के लिए देखते रहे हैं हल चल्ड़ बादे लोगों प्राइब कर दो चल्ड़